दोस्तों, जैसे कि आपने पिछले वीडियो में देखा था कि जब हमने इस मोटर को पहले चेक किया तब इसमें एक बाइंडिंग ओपन दिखा रही थी, लेकिन जब उस मोटर को हमने खोल के देखा तो अंदर देखा तो बाइंडिंग थी वो पूरी तरह से सही दिख रही थी। लेकिन जब बाइंडिंग से हम जो वायर बाहर निकालते हैं कनेक्शन के लिए, तो वो जो बाइंडिंग वाला वायर होता है उसमें कार्बन आ गया था वहाँ पर, और कार्बन के कारण वो एक बाइंडिंग है वो ओपन दिखा रही थी। लेकिन अगर यही मोटर आप दुकान वाले के पास चेक कराते, उसको दिखाते, तो वो सिंपली आपसे यही कहता है कि आपकी एक बाइंडिंग ख़राब है, जिसके लिए हमें पूरी बाइंडिंग करनी पड़ेगी और इतना इतना उसका चार्ज लगेगा। तो आपसे वो पैसे ले लेता, लेकिन वो बाइंडिंग को जैसे हम सही किया है वैसे वो भी कर देता और आपके उसके वायर भी चेंज कर देता और आपसे बोल देता कि इसकी बाइंडिंग चेंज हुई है, आप उतना उसको पैसा दे देते। लेकिन ऐसे हमने घर पर चेक करके हमने पैसा बचाया है। तो देखिए, आपको जब हमने चेक कर लिया है कि क्या फॉल्ट है इसमें, और आज हम आपको बताएंगे कि आपको उसमें वायर कैसे कनेक्ट करना है, कैसे आप उसमें वायर कनेक्शन जो होते हैं वो बाहर निकाल सकते हैं और मोटर को सही से फिक्स कर सकते हैं और मोटर आराम से आपकी चलेगी। तो देखिए, यहाँ पर आपको सभी जो बाइंडिंग के वायर हैं वो हमने अलग कर लिए हैं, और ये बाइंडिंग का एक जो वायर था इसको भी हम निकाल देंगे, काट लेंगे यहाँ से देखिए। और इसका जो कॉपर वाला जो वायर होता है, इंसुलेटेड वायर होता है जो बाइंडिंग वाला, उसका जो इंसुलेशन है इस प्रकार से आपको इंसुलेशन सभी का साफ़ कर लेना होगा। तो हमने सभी के इसके इंसुलेशन को भी साफ़ कर लिया है और एक बार हम आपको चेक भी करा देते हैं कि देखिए दोनों बाइंडिंग अब सही दिखा रही हैं। तो अब हमें क्या करना है, इस पर ये जो बाइंडिंग है इसके वायर को हमें बाहर निकालना है कनेक्शन के लिए। तो कैसे हम इसको निकाल सकते हैं, तो देखिए आपको ये ग्राउंड अर्थिंग भी चेक कर लेनी होगी कि कहीं मोटर है वो अर्थ तो नहीं हो रही है, कहीं कोई जो वायर है वो शॉर्ट होके हमारा ये बॉडी से टच ना हो। तो इसके बाद हमें इस पर स्लीव को चढ़ाना होगा, जिससे ये स्लीव हम इसलिए चढ़ाते हैं जिससे जो मोटर होती है जब चलती है तो उसमें हीट प्रोड्यूस होती है, और हीट के वजह से जो हमारा वायर होते हैं, जो भी वायर हम डालते हैं तो वहाँ पर जो उसका इंसुलेशन होता है तो वो ख़राब ना हो, पिघले ना, इसलिए हम उसके लिए जो स्लीव होती है उसको चढ़ा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सबसे पहले पतली वाली स्लीव ली है और ये हम सभी जो तीनों बाइंडिंग के वायर्स हैं उन पर हमने इसको चढ़ा दिया है। और उसके बाद हमने वायर के टुकड़े लिए हैं और उसके ऊपर भी हमें जो मोटी वाली स्लीव होती है उसको चढ़ानी होती है। तो ये हमारी मोटी वाली है वो तीन नंबर स्लीव है और ये पतली वाली जो हमने लगाई हुई है वो एक नंबर थी। तो आपको यहाँ पर इतने हिसाब से नाप लेना है कि सारे वायर हैं, सारे बाइंडिंग के वायर हैं वो एक जगह पर आ जाएं।
और इसके बाद आपको सभी जो हमने तीन वायर निकाले हैं जो हमें डालने हैं इसकी बाइंडिंग के, तो उसमें आपको इस प्रकार से पहना लेना होगा स्लीव को। और स्लीव के जो पहली ये वाली जो बाइंडिंग थी वो हमारी कॉमन थी, दोनों बाइंडिंग के वायर इसमें कनेक्ट हो रहे हैं, तो ब्लैक वाले वायर से हमने कॉमन बाइंडिंग को कनेक्ट कर लिया है। और कनेक्ट करने के बाद आप अच्छे से इसको स्लीव को इस प्रकार से चढ़ा देंगे जिसका जो उसका कनेक्शन है वो स्लीव के अंदर आ जाए। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर अब जो भी हमारा कनेक्शन था वो स्लीव के अंदर आ गया है। और जो हमारा इंसुलेटेड वायर जो हमने अलग से भी वायर लगाया है वो भी हमारा स्लीव के अंदर है, जहाँ तक बाइंडिंग से टच हो रहा है, मोटर के करीब है। तो इसी प्रकार से आपको सभी जो हमारी तीनों वायर्स हैं उनको कनेक्ट कर लेना होगा इसी प्रकार से। और उसके बाद आपको इन वायर्स को जो बाइंडिंग है उसको अच्छे से कसना होगा, बांधना होगा। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि एक पेपर ले लेंगे, पेपर के टुकड़ा लेंगे और उसको इस प्रकार से रखेंगे। हम ये इसलिए रख रहे हैं जैसे हम बाइंडिंग को कसेंगे यहाँ से, तो उससे क्या होगा, ये हमारे जो बाइंडिंग वाले वायर हैं उस पर कोई स्क्रैच ना पड़े जब हम इसको कसें, जिससे कोई शॉर्ट ना हो जाए, वायर हमारा कट ना जाए। तो इस प्रकार से देखिए हमने यहाँ पर पेपर को लगाया है और एक वायर की सहायता से हम ये जो धागा है उसको निकाल लेंगे और इस प्रकार से आप इसको कस सकते हैं, बांध सकते हैं। तो देखिए हमने इसको जो वायर की सुई की सुई टाइप का बनाया है उसमें से धागा को निकाला है और इस प्रकार से जैसे हम सुई धागे से कोई भी काम करते हैं इस प्रकार से आपको बाइंडिंग को भी टाइट करना है। तो देखिए इस प्रकार से आपको ये जो वायर हैं वो तीनों एक जगह पर हैं, हमारे एक जगह पर हैं, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा कवर होता है वहाँ पर होल होता है, तो तीनों वायर एक जगह से निकल जाएँ, इसलिए हमने इसको एक जगह ला के रखा है। और इसके बाद आपको धागे से पूरी तरह चारों साइड को आपको बाइंड जो कस देना है अच्छे से, जिससे आपकी जो बाइंडिंग है वो एक जगह रहे, फिक्स रहे। और उसके बाद आपको यहाँ पर इसके कवर को लगाना होगा। तो देखिए यहाँ पर ये जो तीनों वायर हैं, जो हमारा दूसरा कवर है उसका जो ये होल है इसमें से तीनों वायर को निकाल लेना होगा और निकालने के बाद आपको इस कवर को फिक्स करना होगा यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हमने इस कवर को अच्छे से फिक्स किया है। और इसके बाद जो आपका रोटर है उसको आपको बाइंडिंग के अंदर रखना होगा, जो हमारी मोटर है उसके अंदर रखना होगा, उसके कवर भी फिक्स हो जाएगा। तो देखिए आपको अच्छे से पहले जो बाइंडिंग है उसको साइड में कर लेना है कि जो हमारा रोटर है उससे टच ना हो। और इसके बाद आपको ये जो नट हैं इसके स्क्रू होते हैं उसको आपको यहाँ पर सभी को लगा लेना होगा। तो देखिए सभी को लगाने के बाद आपको बासर भी लगाना है और उसके बाद नट को यहाँ पर इस प्रकार से लगा लेना होगा। और सभी नट को आप जब लगा लेंगे और उसके बाद जब आप मोटर के जो ये नट हैं इनको कसेंगे तो आपको थोड़ा थोड़ा करके सभी को कम कम करके टाइट करना होगा धीरे धीरे। एक साथ आप एक को टाइट नहीं करेंगे, जिससे आपकी जो मोटर है इस प्रकार से टाइट कर देंगे कि मोटर है वो जाम ना हो, उसको चेक कर लें। और इसके बाद आपको वायर को छीलेंगे इसको और आप दोबारा इसको टेस्ट करेंगे हमारी बाइंडिंग है वो सही है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमारी दोनों बाइंडिंग है वो सही है। तो इसमें हमें किसमें कनेक्शन देना है, तो ये जो बल्ब है वो सिक्सटी वाट का है, तो इसमें ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है। तो हम इसके जो कैपेसिटर है उसको कनेक्ट करके फिर देख लेंगे कि हमारी जो मोटर है वो सही सीधी किस साइड घूम रही है, उल्टी किस साइड घूम रही है। उस हिसाब से हम उसके वायर को निकाल देंगे कि इसमें हमें न्यूट्रल फेस देना है। तो देखिए यहाँ पर ये वायर है, इसमें हमें एक वायर को जोड़ देना है कैपेसिटर की, और इसमें जो लाल वाला वायर है दोनों में जोड़ना है। ये जो था वो हमारा कॉमन वायर था ब्लैक वाला, तो उसमें डायरेक्टली हमें न्यूट्रल या फेस एक वायर हम उसमें कनेक्ट कर देंगे। और दोबारा देखिए हम इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मोटर है वो स्लो घूम रही है, और ये वाला जो तार है यहाँ पर देखिए मोटर बिल्कुल फुल स्पीड में घूम रही है। तो इसका मतलब है हमें यहाँ पर सप्लाई को देना है। तो ये जो दूसरा वायर था जिसमें मोटर स्लो घूम रही थी जिस वायर से, उसमें से हमें क्या करना है, उसमें टेप कर देना है। और देखिए यहाँ पर ये मोटर है वो हाई स्पीड में घूम रही है, तो इसमें हमें इसके जो दो वायर निकाल देंगे, यहाँ पर जो न्यूट्रल फेस होंगे वो कनेक्ट हो जाएंगे। तो दूसरा वायर है उसको हम टेप कर देते हैं, जिससे क्या है जो हमारे कनेक्शन है कोई उल्टा कनेक्शन इसमें ना करे। तो यहाँ पर हम टेप कर देंगे और टेप करने के बाद ये दो वायर हैं इसमें आप न्यूट्रल फेस कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों जब भी कभी आपके घर पर इस प्रकार की कोई मोटर या फैन ख़राब होता है तो सबसे पहले आप उसको अपने घर पर ही चेक करें, उसके बाद आप उसको मार्केट लेके जाएं, क्योंकि आपको पता है कि मोटर है वो ख़राब हुई है। अगर आप दुकान वाले के पास लेके जाएंगे तो आपका पैसा तो लगना ही लगना है, और इससे अच्छा है आप उसको घर पर ही चेक कर लें। अगर वाइंडिंग अगर सही होती है तो आप उसको घर पर इस प्रकार से आसानी से सही कर सकते हैं, जिससे आपका पैसा भी बच जाएगा। तो इसको आप सीरीज़ बोर्ड की सहायता से आसानी से सही कर सकते हैं, इसमें कुछ भी ज़्यादा नहीं होता है, बहुत ही ईजी होता है। तो आप सीरीज़ बोर्ड से घर पर चेक कर सकते हैं। अगर आपको सीरीज़ बोर्ड का यूज़ करना नहीं आता है तो हम किसी वीडियो में आपको बता देंगे। तो आप सिंपल तरीके से सब कुछ काम आप सीरीज़ बोर्ड से कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप इस प्रकार की वीडियो आगे भी देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इस चैनल पर इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको बहुत ही काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।